अस्सलाम अलेकुम एवरीवन एक नए वीडियो एक नए दिन के शुरुआत के साथ हम आप लोगों का इस्तिक्पाल करते हैं मामू भानजे की प्यारी सी नोग जोग के साथ तो अमीद करते हैं आप सबको वीडियो बहुत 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 ही ज्यादा पसंद आएगी तो दिल देखा जाता देखो विलाल मामू के दिला माकाब दो है देखो विलाल मामू के दिला मागुली बैठी है की बगुला का बोला था बाबू बगली मेर बोला थे अब यहाँ पटी तुभाया ने अपने मामू की दुखती रख पे हाथ रख दिया है और मामू का गुस्टा देखे अब यहाँ पर फ्रेंड्स देशी वाला जिम स्टार्ट हो चुका है फ्रेंड्स यहाँ पर बहुत ही ज्यादा मस्खरी दोनों लोग करते हैं यहाँ भी मामू भांजे चाहे चोटे हो चाहे बड़े सबकी मस्खरी चालू होती है अभी देखना कि मामा भांजे के ऊपर मतलब बोरा रखता है कि तुम उठाकर ले जाओ और वो धका देते हैं कि तुम लेकर जाओ मतलब बहुत ही ज्यादा है बत्तमीजी करते हैं यह लोग और फिर सीरियस तावर पर काम अपना खतम होता है और चलते हैं अपने दूसरे काम की तरह प्रेंड्स तित्थु भाईया को यहां पर ऐसे ही लग रहा था कि मतलब बच्चा बीमार नहीं है ठीठ ठाक है और जब इस बच्चा को लोगों ने मतलब शारिक ने जबा कर दिया तो तित्थु भाईया की हालत देखने लाइक थी मतलब एक्तम बिचारा बहुत ही ज्या तो हमने कहा कि कोई बाद नहीं बाबू इसका चेरा देख कर तनी हंसी आती है कि कोई बात नहीं आपके पास इते प्यारे की खर्यों से तो फिल एक उनके साथ कहलना और उसे जाने दो और फिल इतना गुसा हुआ कि इतना गुसा हुआ फ्रेंड्स के पनी छोटी सीपीस तो लटा कर शारी के उपर हो गया फाइरिंग करने लगा था और इसके बाद हमारी छोटी छोटी मस्तिया जो खुरा पाद करने होते हैं वो शुदू हो आज हम आप लोगों का स्वागत करते हैं इंगलेश विद्धि दिखाती सर्थ यूटीब चैनल पर और आपके दिखाती सर्थ यहां पर रखे हुए हैं थोड़ा सम आराम मोड में हैं एंड उनका इसमाल बर्दर इस एक्साइटेड बेरी वेरी एक्साइटेड एक्साइटिंग यू लाइव सेशन जोईन करने के लिए हैं और हम मुबाइल पकड़े हुए हैं और आप लोगों का वो मनो रंजन कर रहे हैं और देखिए इनका इसमाल बर्दर किस तरह से पोस पे पोस दे रहा है माशालला अलहुंद लिला और अभी आपके दिखाती सर्थ आप से कुछ इंग्लिस में बात करेंगे तो लीजिए इनके बिना हम क्या नहीं रह सकते जी सकते हैं और हमारे बहुत से इंडियन प्रोड़क्ट हैं जिनका हम इस्तेमाल कर सकते हैं तो इंसानीत के खातिर्याद कुछ तो मदद कीजिए कुछ तो जालिम का हाथ रोगिए बहुत हो गया बहुत हो गया अब हत से पार हो गया तो आप लोग फिरेट उसमास अपना ख्याल रखना और दौा में याद रखना और कुछ सोचना ठीक है?